Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। So in today's video lecture we will study in detail about the disease jaundice. So this is our part two video lecture on this topic jaundice, कि जिसके अंदर हम डिटेल में उसकी PATHOPHYSIOLOGY को स्टडी कर रहे हैं। So we will discuss in detail about those causes, sign and symptoms, treatment and diagnosis of this disease. So let's start in this lecture. So सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि Jaundice क्या है। तो जैसे अलग-अलग डिसीज़ होती है कि कंडीशंस कही जाती है कि लाइक डायबिटीज़ है, तो डायबिटीज़ के अंदर क्या होगा, ऐसी कंडीशन कि जिसके अंदर ब्लड शुगर का लेवल जो है वो इंक्रीज़ होता है, ब्लड के अंदर जो शुगर है उसका लेवल जो है वो इंक्रीज़ होता है, तो वो हो गई कंडीशन एक diabetes. Same like that jaundice भी एक ऐसी कंडीशन है कि जिसके अंदर हाई लेवल ऑफ bilirubin के आपके ब्लड के अंदर bilirubin का जो लेवल है वो काफ़ी इंक्रीज़ होता है। और bilirubin क्या है, तो yellow-orange bile pigment है, जिसके कारण पेशेंट की जो बॉडी है वो आपको दिखती है येलोविश। कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि jaundice is a condition which the skin whites of the eye and mucous membrane turns yellow. कि आप देख सकते हैं कि येलो कलर का जो म्यूकस मेम्ब्रेन के कारण जो स्किन भी पेशेंट की आपको येलोविश दिख रही है, तो ये कंडीशन को कहा जाता है Jaundice. उसके बाद हमने सीखा था कि उसके जो Causes है कि hepatitis समझो किसी को हुआ है तो भी Jaundice हो सकता है, किसी को गैलस्टोन है, tumors है तो उसके अंदर भी Jaundice हो सकता है। After that in adults jaundice usually doesn't need to be treated. कि कई बार, अ, adults के अंदर Jaundice को बिना ट्रीट किए ही ऑटोमेटिकली जो है वो पेशेंट की जो इम्यूनिटी के कारण जो है वो प्रॉपरली ऑटोमेटिक क्योर हो सकता है। सो ये था बेसिक इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग Jaundice. फिर आपको पता होना चाहिए bilirubin क्या है, तो bilirubin is a yellow substance in your blood. कि कब फॉर्म होता है कि जब आपका आरबीसी red blood cell जब ब्रेक होता है तो एक वेस्ट प्रोडक्ट तैयार होती है जिसको हम कहते हैं bilirubin. फिर ये bilirubin ट्रैवल करता है Liver के थ्रू, फिर gallbladder and digestive tract before being excreted. जब भी कोई आप कोई मेडिसिन्स लेते हैं या फिर हम हमारे बॉडी के अंदर सबसे पहले एक प्रोसेस होती है, ये मतलब कि एब्जॉर्प्शन होता है, उसके बाद डी मतलब कि डिस्ट्रीब्यूशन होगा, फिर एम मेटाबॉलिज्म, और मेटाबॉलिज्म के बाद ई है हमारा एक्सक्रिएशन। तो एक्सक्रिएशन दो रूट से हो सकता है, एक तो एक्सक्रिएशन होने के लिए एक तो थ्रू स्टूल जो है वो एक्सक्रिएशन होगा और दूसरा मेजर रूट है यूरिन। तो जब ये BILIRUBIN एक टाइप का वेस्ट टॉक्सिक हम कह सकते हैं, वो जब प्रोड्यूस होता है तो वो फर्दर लीवर के अंदर पहुंचता है एंड लीवर के अंदर उसका प्रॉपर मेटाबॉलिज्म होने के बाद वो चाहे स्टूल के थ्रू या फिर यूरिन के थ्रू बॉडी में से एक्सक्रिएट हो जाता है। ये हमारा होता है नॉर्मल पाथवे। और BILIRUBIN का ये आपको लेवल याद रखना है कितना होता है, point three to one point two M G पर डी एल की ये नॉर्मल वैल्यू है। जब अलग अलग डिसीज़ कंडीशन प्रोड्यूस होती है JAUNDICE के अंदर तो उस वक्त ये जो लेवल है वो एनहांस होता है और जो कंडीशन प्रोड्यूस होती है उसको हम कहते हैं फिर jaundice. So bilirubin is a yellow substance that the body create when it replace the old RBC. कि हमारे बॉडी के अंदर जो ओल्ड आरबीसी होते हैं ऑटोमेटिकली जो है वो ब्रेक डाउन होके वो ओल्ड आरबीसी का बन जाता है। ब्रेक डाउन होने के बाद BILIRUBIN के अंदर वो फॉर्म होते हैं। तो जो हमारे ओल्ड आरबीसी वो फॉर्म करते हैं BILIRUBIN कि जब उनका ब्रेकडाउन होता है और फर्दर ये BILIRUBIN जो है वो अच्छे से मेटाबोलाइज होने के बाद एक्सक्रिएट होता है from the body in stool या फिर वो एज अ यूरिन के अंदर उसका एक्सक्रिएशन हो जाएगा। बट ये प्रोसेस नहीं होती तक high level of bilirubin makes a baby's skin white of the eyes and look yellow. कि यहाँ पे आप देख सकते हैं आइज़ भी काफ़ी आपको येलोविश दिख रही है as well as the skin. तो ये कंडीशंस प्रोड्यूस होती है in a jaundice. So this is called a jaundice. फिर हमने सीखा था रिगार्डिंग द BILIRUBIN लेवल कि bilirubin levels are high, substance form when bile is broken down and may accumulate and causing the itching all over the body. कि सबसे पहले जो Symptoms कौन सा पाया जाता है कि पेशेंट के अंदर इचिंग जो है वो सबसे पहले देखी जाती है इन JAUNDICE कि ये है उसके साइन एंड Symptoms कि causing the itching all over the body की जब उसका लेवल इंक्रीज ही होता जाएगा तो इचिंग कोज करेगा। But jaundice itself cause few symptoms in adults.
सो ये है Jaundice के जिसके अंदर स्पेशली अलग-अलग Symptoms पाए जाते हैं, वो हम आगे देखेंगे। उसके बाद Liver डिसीज़ जब किसी को होता है तो उस वक्त भी जब अच्छे से bilirubin का मेटाबॉलिज्म नहीं होता तो Jaundice जो है वो पेशेंट को हो सकता है। उसके तीन टाइप आपको याद रखने हैं कि जो हमने प्रीवियस लेक्चर में ऑलरेडी सीखे थे कि pre hepatic, hepatocellular and post hepatic. In pre hepatic jaundice there is excessive red blood cell breakdown which overwhelms the liver's ability to conjugate bilirubin. This cause an unconjugated hyperbilirubinemia. मतलब कि जो लीवर की कैपेसिटी है, कि समझो कि लीवर की कैपेसिटी है हंड्रेड आरबीसी से जो ब्रेकडाउन हुआ हुआ bilirubin है, उतनी ही कैपेसिटी है उसको मेटाबोलाइज करने की। बट समझो कि हंड्रेड के बजाय एक्सेसिव अमाउंट में फाइव हंड्रेड जितना bilirubin जो है वो वहाँ पे आता है, तो overwhelms the liver's ability to conjugate bilirubin. कि जब एक्सेसिव आरबीसी ब्रेकडाउन होते हैं, कि जो नॉर्मल समझो कि हंड्रेड आरबीसी ब्रेकडाउन हुए तो उससे जो bilirubin हुआ उतना मेटाबोलाइज करने की कैपेसिटी लीवर के पास अवेलेबल है। पर समझो कि हंड्रेड के बजाय पाँच सौ आरबीसी ब्रेकडाउन हुए और उससे जो bilirubin बना उसकी कैपेसिटी अब अवेलेबल नहीं है। तो जो एक्सेसिव ये फोर हंड्रेड जितने आरबीसी एक्सेसिव ब्रेकडाउन हुए उसका जो bilirubin है वो क्या होता जाएगा, एक्यूमुलेट होता जाएगा, और जिसके कारण जो है वो पेशेंट को हम कहेंगे कि bilirubin लेवल जो है वो उसके अंदर इंक्रीज हो रहा है और वो कंडीशन कही जाएगी फिर Jaundice. Causes के समझो कि किसी का लीवर में इन्फ्लामेशन है, inflammation of the bile duct है, बाइल डक्ट का ऑब्स्ट्रक्शन है, हीमोलाइटिक एनीमिया है, या फिर गिलबर्ट सिंड्रोम के जिसके अंदर लीवर जो है अच्छे से मेटाबोलाइज नहीं कर सकता bilirubin को, because यहाँ पे गैल ब्लैडर है, गैल ब्लैडर के नीचे जो है वो बाइल डक्ट है, बाइल डक्ट के थ्रू जो bilirubin है वो आता है यहाँ पे लीवर में। तो समझो कि बाइल डक्ट का ऑब्स्ट्रक्शन होता है या फिर इन्फ्लामेशन, तो उस वक्त भी प्रॉब्लम यही होगा कि bilirubin जो है वो लीवर तक नहीं पहुँच रहा, और समझो कि लीवर तक पहुँच भी रहा है तो लीवर के इन्फ्लेमेशन के कारण प्रॉपरली लीवर जो है वो bilirubin को प्रोसेस नहीं कर पाता, जिसके कारण bilirubin का लेवल बॉडी के अंदर इंक्रीज होता जाता है और धीरे-धीरे वो फिर कंडीशन हम कहते हैं Jaundice.
So it is caused due to the accumulation of bilirubin in the blood and the body tissue. Bilirubin is a waste product that is generated when RBC breakdown. It is then transported to liver through the bloodstream where it is then combined with a digestive fluid called bile. Uh, usually bilirubin is discharged through stool and remaining through urine, but if condition uh, bilirubin cannot be propelled through liver, it get accumulated in the blood and causing the jaundice. तो ये है मेन रीज़न उसका कि जो नॉर्मली तो bilirubin वेस्ट ही है एक प्रकार का, तो फर्दर लीवर उसको जो है वो अच्छे से प्रोसेस करके फिर उसका एक्सक्रीशन करने में हेल्प करता है यूरिन के थ्रू या फिर थ्रू स्टूल। बट जब तक ये कंडीशंस नॉर्मल होती है तब तक, बट जब कंडीशन एबनॉर्मल बनती है तो ये bilirubin जो है वो वेस्ट है, वो बॉडी के बाहर नहीं जाता और फिर वो जो है वो एक्यूमुलेट होता जाता है इन ए ब्लड, और जो कंडीशन है उसको हम कहते हैं फिर Jaundice. तो साइन एंड Symptoms, इचीनेस देखी जाती है पेशेंट के अंदर, एब्डोमिनल पेन है, वेट लॉस है, vomiting, paler than usual stool, fatigue और डार्क यूरिन। तो ये Symptoms हमने प्रीवियस लेक्चर में डिटेल में सीखे थे। पैथोफिजियोलॉजी के बारे में भी हमने जाना था कि सेम है कि हाई लेवल ऑफ bilirubin, उसका रीज़न क्या है, तो वो भी हमने जाना कि आरबीसी ब्रेकडाउन होते हैं, बट फर्दर उसका जो प्रोसेस होके वो एक्सक्रीशन नहीं होता। तो यहाँ पे ये लिखा है कि jaundice is occurs when this pathway is disrupted, कि ये जो नॉर्मल पाथवे जब डिस्टर्ब हो जाता है तो Jaundice होता है। ये जो हीम है वो बिलीवर्डिन और बिलीवर्डिन में से bilirubin में कन्वर्ट होता है और ये बाइल डक्ट के थ्रू आता है लीवर में कि जहाँ पे उसका अच्छे से प्रोसेस होता है। फिर यूरोबिलिनोजन है वो स्टेरकोबिलिन के अंदर लास्ट में कन्वर्ट होता है और फिर वो वाटर सॉल्युबल कंपाउंड चाहे स्टूल के थ्रू चाहे वो यूरिन के थ्रू एक्सक्रिएट हो जाता है। तो इस तरह से bilirubin जो टॉक्सिक्स था वो बॉडी में से निकल गया। तो Jaundice का डायग्नोसिस कैसे करोगे, तो medical staff will give you a bilirubin test which measure the amount of the substance in your blood, a complete blood count and the other liver test. कि सीबीसी कंप्लीट ब्लड काउंट ये उसका मेन फर्स्ट डायग्नोस्टिक टूल है, और सेकंड जो है वो लीवर टेस्ट, कि सीबीसी के साथ आप कंप्लीट लीवर टेस्ट करते हो जिसको Liver function tests भी कहा जाता है, LFT liver function test कह सकते हैं आप उसको, कि लीवर अच्छे से काम कर रहा है नहीं तो उसके रिलेटेड टेस्ट किया जाता है, and also the complete blood count.
If you have a jaundice your level of bilirubin will be high. अब आपको jaundice है तो bilirubin का लेवल आपके ब्लड के अंदर काफ़ी हाई मिलेगा। And the medical staff will ask you about your symptoms and also about the medical history. फिर जो मेडिकल स्टाफ है वो आपकी मेडिकल हिस्ट्री को चेक करेंगे, साइन एंड Symptoms को फर्दर चेक करेंगे और कंफर्मेशन होगा अबाउट द jaundice. तो ये है उसके डायग्नोसिस टूल के अलग अलग जो ब्लड टेस्ट के अंदर एल एफ टी जो हमने कहा कि liver function test, coagulation study, फिर एफ बी सी की जो specially anaemia, raise in M C V and thrombocytopenia all seen in liver disease and U and Es. Specialised blood test उसके अंदर का किए जाते हैं कि जिसके अंदर अलग अलग ये मार्कर्स जो कहे जाते हैं ब्लड मार्कर्स कि BILIRUBIN है तो quantify the degree of any suspected jaundice, कि BILIRUBIN हाई है तो पता चल जाएगा JAUNDICE है। उसके अलावा भी उसको कंफर्म करने के लिए कि लीवर अच्छे से काम कर रहा है नहीं, तो अल्बुमिन, तो marker of liver synthesising function कि लीवर अच्छे से अपना काम कर रहा है नहीं, तो उससे आपको पता चलेगा अल्बुमिन लेवल से। A S T and A L T marker of hepatocellular injury, कि जब आपका हिपेटोसेल्यूलर मतलब कि जो लीवर है उसकी कोई इंजरी हुई है तो वो आपको पता चलेगी। अल्कलाइन फॉस्फेटेज क्या करेगा कि रेज इन बाइलरी ऑब्स्ट्रक्शन, की जब बाइलरी डक्ट का ऑब्स्ट्रक्शन होता है बाइल डक्ट का, तो उस वक्त अल्कलाइन फॉस्फेट का लेवल जो है वो आपके बॉडी के अंदर इंक्रीज होता है, तो वो भी पता चलेगा। फिर gamma C T more specific in biliary obstruction than A L P, however not routinely perform. तो ये जो ब्लड मार्कर्स है सभी का पता चलेगा कि जब सी बी सी किया जाएगा, कंप्लीट ब्लड काउंट। तो फुल फॉर्म भी जान लो, अल्कलाइन फॉस्फेटेज मतलब कि A L P, glutamyl peptidase, gamma glutamyl peptidase मतलब कि जी जी टी, उसका भी लेवल इंक्रीज होगा। एंड एलेनाइन एमिनो ट्रांसफरेज मतलब कि A L T and aspartate amino transferase मतलब कि ए एस टी, ये सभी के लेवल JAUNDICE के अंदर इंक्रीज हो गए। तो जब ब्लड काउंट कहा कहा जाता करा जाता है तब इस तरह से उसका डायग्नोसिस हो सकता है। अब जानते हैं उसके treatment कि treatment depend on the underlying causes, कि जो उसके Causes थे उसके रिलेटेड आप जो मेडिसिन जो है वो पेशेंट को प्रोवाइड करेंगे।
कि यहाँ पे जो देख सकते हैं कि एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ एंटीबायोटिक्स, एंटीबायोटिक आप दे सकते हो, एंटीवायरल, एंटीफंगल, एंटीपैरासाइटिक। उसके अलावा जो एंटी इन्फ्लामेटरी मेडिसिन्स भी पेशेंट्स को दी जाती है, बिकॉज चाहे समझो कि लीवर का इन्फ्लामेशन हो, लीवर का इन्फ्लामेशन है या फिर बाइल डक्ट का इन्फ्लामेशन है, तो उसको क्योर करने के लिए आप एंटी इन्फ्लामेटरी मेडिसिन्स की जिसके अंदर non steroidal anti inflammatory drugs को भी पेशेंट्स को दी जाती है। कुछ कंडीशंस के अंदर एंटीबायोटिक्स, फ्लू लाइक सिम्टम है तो एंटीवायरल, ईचिंग वगैरह हो रही है तो फंगल रिलेटेड मेडिसिन्स, फीवर वगैरह हो रहा है तो एंटीपैरासाइटिक्स ड्रग भी प्रीफर की जाती है। फिर surgery to correct the blockage, कि समझो कि बाइल डक्ट का ब्लॉकेज है, कि बाइल डक्ट आपकी हुई है ब्लॉकेज, तो ये जो ब्लॉकेज है उसको क्योर करने के लिए फर्दर क्या की जाएगी, करेक्ट ब्लॉकेज को क्लियर करने के लिए सर्जरी। तो बाइल डक्ट की यहाँ पे सर्जरी करके उसको जो है वो उसका ब्लॉकेज फर्दर आप ओपन कर सकते हैं, जिससे जो BILIRUBIN है वो इजीली लीवर के ओर जाएगा और फर्दर लीवर उसका अच्छे से प्रोसेस करके एक्सक्रिएशन करवा देगा। The use of chemotherapy, anti inflammatory और स्टेरॉयड मेडिकेशंस, कि समझो कि किसी को ट्यूमर के कारण या फिर मैलिग्नेंसी के कारण JAUNDICE हुआ है तो उस वक्त कीमोथेरेपी, इन्फ्लामेशन के लिए anti inflammatory and steroids medications भी प्रीफर किए जाते हैं। डाइटरी चेंजेस और में any combination of the above, कि पेशेंट को मेडिसिन्स के साथ ज़रूरी होता है अच्छे से हेल्दी डाइट, कि प्रॉपर उसके लिए हेल्दी डाइट के लिए जो न्यूट्रिशनल एक्सपर्ट्स होते हैं वो अच्छे से प्रॉपर डाइट प्लान सजेस्ट करते हैं to treat jaundice. Also suggested that activity should be limited, कि प्रॉपर जो ज़रूरी एक्टिविटीज़ है उसको लिमिटेड किया जाता है। फिर कितने अमाउंट में डाइट लेना है, कितने टाइम एक्सरसाइज करना है, वो सब अच्छे से पेशेंट के लिए लिमिट किया जाता है। Other general treatment include is drink six to eight glasses of water a day, कि जो वेस्ट है वो अच्छे से बॉडी में से रिमूव हो जाए, वेस्ट अच्छे से रिमूव हो जाए, excreted हो जाए थ्रू यूरिन।
इसलिए पेशेंट को जो है वो ज़्यादा ज़्यादा पानी दिया जाता है कि जितना ज़्यादा पानी पिएगा तो यूरिन फॉर्मेशन भी होगा और यूरिन फॉर्मेशन से ये जो वेस्ट है वो बॉडी में से रिमूव हो जाएगा थ्रू यूरिन। कि स्पेशली जब आप सर्जरी करके या फिर मेडिकेशन से ट्रीट उसको क्योर करते हो तो जो एक्सेसिव BILIRUBIN जो लेवल है वो जल्दी से आपको जो डाउन करना है उसके लिए ज़रूरी है उसको एक्सक्रिएट करवाना। तो एक्सक्रिएशन के लिए ज़रूरी है ये ज़्यादा वाटर जो है वो पेशेंट को देना। फिर eat lots of raw fruits and vegetables, specially green leafy vegetables दो। जूस इज़ गुड कि जो घर पे बनाया जाता है, not the readymade juice. Do not drink coffee, alcohol, soda, pop, junk foods. Do not eat the process food like white sugar, white flour, मतलब कि जो हम मैदा कहते हैं वो आप अवॉइड कराओ पेशेंट को, वाइट शुगर भी अवॉइड करवाओ। ऑल्सो अवॉइड द जो जंक फूड्स होते हैं, सोडा पॉप होते हैं, अल्कोहल होते हैं and coffee. Just healthy diet के फ्रूट्स है, अच्छे ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स है, जूस वो भी घर पे बना हुआ जूस कि जिससे पेशेंट को काफ़ी बेनिफिट्स होंगे। Use stress relief like going for walk in the park, कि जब पेशेंट को कंडीशंस के कारण स्ट्रेस जैसा माहौल फील हो रहा है तो उसको आप अच्छे से स्ट्रेस रिलीफ के लिए going for walk in the park, या पार्क में भी ले जाके उससे अच्छे से हेल्दी लाइट एक्सरसाइज करवा सकते हैं, वॉकिंग करवा सकते हैं, जिससे स्ट्रेस रिलीफ हो सके। कि हेल्दी एनवायरनमेंट के अंदर, पार्क के अंदर, गार्डन के अंदर जब पेशेंट थोड़ी बहुत लाइट एक्सरसाइज करता है या फिर वॉकिंग करता है तो उसके लिए ये स्ट्रेस रिलीफ फैक्टर बनेगा इन JAUNDICE. कैसे नहीं कि सिर्फ मेडिसिन से ट्रीट करो, you can also treat the patient by this way also. फिर brown rice and millet are good. Brown rice और मिलेट मतलब कि जो हम कहते हैं बाजरा जो हम कहते हैं, तो जो बाजरा होता है वो पेशेंट्स को दिया जाता है, उसकी रोटी दो आप तो उससे काफ़ी फ़ायदा होता है। Avoid the red meat and animal fats. फिर जो डेयरी प्रोडक्ट्स के लाइक चीज़, मिल्क, सबको अवॉइड करना है। Colon intestinal cleansing is also helpful. Get sleep, patient अच्छे से सोए वो ध्यान रखना है आपको। Exercise light to moderate amount and then yoga है, स्ट्रेचिंग की जो जिम के अंदर आप करते हो वो सब उसके लिए बेस्ट रहेंगे। And do not smoke and avoid the second hand smoke. तो ये है main important treatment of a jaundice. So यही है लेक्चर के अंदर। Till then subscribe the channel and press on the bell icon and never miss any video of PHARMAROCKS. Good luck and all the best.